तो hello friends, welcome to the channel tricky brain. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बारहवीं के बोर्ड एग्जाम के बारे में। तो जैसे कि आपको पता है कि एक जून से पाँच जून तक क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट का वितरण किया जाना है। तो इसी से जुड़े कुछ सवाल हैं जिनके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। जैसे कि पहला सवाल है कि क्या सभी विषयों के क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट लेने के लिए हमें अलग-अलग दिन जाना पड़ेगा या एक ही दिन मिल जाएगा? तो फ्रेंड्स, सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट एक ही दिन आपको दिया जाएगा। इसके लिए आपको एक जून से पाँच जून तक कोई भी दिन स्कूल जाना है और आपको आपके सभी क्वेश्चन के क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट एक ही दिन दे दिए जाएंगे। आपको ये सभी पेपर्स एक 30 बाई 40 सेंटीमीटर के लिफाफे में दिए जाएंगे, जिसके ऊपर आपका नाम, रोल नंबर, जितने भी सब्जेक्ट हैं सभी के सब्जेक्ट कोड और लिफाफा वितरण किए जाने का डेट और जमा करने का डेट भी लिखा रहेगा। जब भी आप जाएंगे तब वहाँ पे डेट भर दिया जाएगा। अब दूसरा सवाल यह है कि इस लिफाफे के अंदर में कौन-कौन सी चीज़ें रहेंगी। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर आपके सभी सब्जेक्ट, जैसे कि यदि आपने बारहवीं में मैथ्स लिया है तो Hindi, English, physics, chemistry, math सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर रहेंगे। सभी सब्जेक्ट के लिए एक एक मुख्य उत्तर पुस्तिका रहेंगी और सभी सब्जेक्ट के लिए एक एक पूरक उत्तर पुस्तिका भी दी जाएगी। अब बात ध्यान देने वाली यह है कि जैसे ही आपको लिफाफा दिया जाता है, आपको प्रॉपर चेक कर लेनी है कि जो जो सब्जेक्ट कोड लिखे हैं लिफाफे के ऊपर वे सही हैं कि नहीं, उन सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर हैं कि नहीं, उत्तर पुस्तिका है कि नहीं, और सभी उत्तर पुस्तिका में सील लगी है या नहीं। सभी उत्तर पुस्तिका में सील लगा होना अनिवार्य है। यदि किसी उत्तर पुस्तिका में सील नहीं लगा है तो आप जाके कक्षाचार्य या अपने क्लास टीचर से बात कर सकते हैं। अब एक और सवाल आता है कि क्या ऐसे उत्तर पुस्तिका या पूरक उत्तर पुस्तिका जिसमें कुछ भी नहीं लिखा है उन्हें भी जमा करने हैं या नहीं? तो फ्रेंड्स, सभी उत्तर पुस्तिका और पूरक उत्तर पुस्तिका आपको जमा करने अनिवार्य हैं, चाहे आप उसमें कुछ भी लिखे हो या ना लिखे हो। अब एक और बात है जो ध्यान देने वाली है कि क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट लेने के लिए हमें कौन-कौन सी चीज़ें लेके जानी होगी। तो सबसे ज़रूरी चीज़, आप अपना प्रवेश पत्र ज़रूर रखें अपने साथ, एक आईडी कार्ड रखें, चाहे स्कूल आईडी हो या आधार कार्ड हो, अपने पास ज़रूर रखें। और चूँकि कोरोना काल चल रहा है इसलिए अपने पास एक पेन ज़रूर रखें, मास्क ज़रूर पहने, सैनिटाइज़र ज़रूर रखें अपने साथ में। ठीक है फ्रेंड्स। अब एक और बात ध्यान देने वाली है, जब आप उत्तर पुस्तिका और क्वेश्चन पेपर प्राप्त कर लें तब उत्तर पुस्तिका वितरण पंजी में आप अपना हस्ताक्षर जरूर करें, भूले नहीं। और जब आप आंसर शीट जमा करने जाएंगे तब भी आपको उत्तर पुस्तिका जमा पंजी में हस्ताक्षर जरूर करने हैं, तो ध्यान रखिएगा इस बात का। अब आता है एक सवाल कि क्या उत्तर पुस्तिका लेने हमें खुद जाना पड़ेगा, क्या हमारे पेरेंट्स नहीं ला सकते हैं? तो बच्चों, आपको अपना लिफाफा खुद जाके लाना पड़ेगा, आपको वहाँ जाना पड़ेगा, साइन करना पड़ेगा और यह बहुत ज़रूरी भी है, नहीं तो कोई भी किसी का भी आंसर शीट लेके आ जाएगा स्कूल से, है ना फ्रेंड्स। लेकिन हाँ, अगर कोई स्टूडेंट कोरोना पेशेंट है तब के सिचुएशन में पेरेंट्स स्कूल में बात करके और अपना आईडी प्रूफ दिखा के लिफाफा ला सकता है। हाल ही में यह सूचना बताया गया था माध्यमिक शिक्षा मंडल के तरफ से, यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यूज़पेपर में भी दिखाया गया था।
तो अगर कोई और सवाल आपके मन में हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने बारहवीं के दोस्तों के पास शेयर कर सकते हैं। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबा के रखें ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।